StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का study iq में। मैं हूं आपका दोस्त राहुल सायगांवकर। दोस्तों आज हम लोग एक बहुत ही दिलचस्प और बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करने वाले हैं, which is connected to police. हाल ही में उत्तर प्रदेश से खबर आई है कि उत्तर प्रदेश सरकार ने गवर्नमेंट आदेश जारी किया है जहां पे तीन नए पुलिस कमिश्नरेट सिस्टम बनेंगे in Agra, in Ghaziabad and in Prayagraj. तो इन तीन सिटीज में अभी से कमिश्नर ऑफ पुलिस आपको मिलेंगे। इस खबर के ऊपर तो हम लोग चर्चा करेंगे ही करेंगे, लेकिन हमारा प्राइम डिस्कशन होने वाला है over this police commissionerate system. इसका मतलब क्या है एग्जैक्टली, यानी कि इन तीन सिटीज में अब जब कमिश्नरेट सिस्टम आएगा उसका फायदा क्या होगा, उसके नुकसान क्या हो सकते हैं, क्या-क्या सेफगार्ड्स होने की जरूरत है, इसके ऊपर हमारी चर्चा चलेगी। इनफैक्ट हम लोग कंपेयर करेंगे कमिश्नरेट सिस्टम को जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग है, मैं कहूंगा डायरेक्टोरेट सिस्टम या फिर I can even call it as the collectorate system, right. तो इस एग्जिस्टिंग सिस्टम से हम लोग कंपेयर करेंगे which is right from the police act 1861। तो ये रहेगा हमारी डिस्कशन का agenda. Now to get to know all this information, to understand, समझने के लिए पुलिस कमिश्नरेट का फायदा क्या है, stay with me till the very end. चलिए शुरू करते हैं डिस्कशन, लेकिन उससे पहले आपको ध्यान रखना है, अगर आप UPSC सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे, हमारा study iq के पास we have a foundation batch 9 जो शुरू हो रहा है 30 नवंबर से। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिस है आप सभी के लिए, 28, 29 और 30 नवंबर तक इस पर्टिकुलर कोर्स पे भारी डिस्काउंट आपको मिलेगा। ये जो प्राइस है इसके ऊपर भी आपको डेढ़ हजार रुपए का डिस्काउंट मिलेगा अगर आप कोड इस्तेमाल करोगे Rahul live. So remember, we are running a super learning days sale 28, 29, 30 नवंबर तक। इसका फायदा उठाइएगा, इस कोर्स को एनरोल कीजिएगा। मुझे बताने की जरूरत नहीं है why this course is most comprehensive और मोस्ट अफोर्डेबल प्रोग्राम। अफोर्डेबिलिटी के दृष्टिकोण से आपको पता चल चुका है, प्राइस तो और भी गिर चुका है, लेकिन इस कोर्स में आपको इस पर्टिकुलर प्राइस में 1000 घंटों से भी ज़्यादा Live Classes आपको मिलेगी। घर बैठे आप प्रिपरेशन कर सकते हो, वन टू वन मेंटरशिप मिलेगी, एक मेंटर आपके साथ ही रहेंगे throughout your preparation, group mentorship मिलेगी, पर्सनैलिटी टेस्ट की आपकी तैयारी हो जाएगी, मेंस आंसर राइटिंग होती है, एमसीक्यू सोल्यूशन होती है, दी होल शेबैंग एवरीथिंग। इसी में आपको Test Series भी मिल जाएगी Prelims की, ये सारी चीजें आपको मिलेंगी। Just go to our website study I Q dot com या फिर हमारा ऐप डाउनलोड कीजिएगा, अपने मोबाइल में सर्च कीजिएगा ऐप स्टोर पे study iq और ऐप डाउनलोड कीजिए, सारी जानकारी मिलेगी। बिफोर थर्टीएथ नवंबर एनरोल करना है आप सभी को, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया, खबर आई है कि हाल ही में उत्तर प्रदेश कैबिनेट ने एक गवर्नमेंट ऑर्डर जारी किया है जहां पे उन्होंने बताया Agra, Ghaziabad एंड Prayagraj, इन तीनों सिटीज में अभी कमिश्नरेट सिस्टम होगी। On a lighter note, I hope कि अभी भी नाम यही होगा क्योंकि यूपी में बहुत ही नाम बदलते रहते हैं। तो इन तीन सिटीज में कमिश्नरेट सिस्टम लागू होने वाला है 26 नवंबर से, यानी कि यहां पे अभी कमिश्नर ऑफ पुलिस होंगे, police commissionerate system will start. अब ऐसा नहीं है कि यूपी में पहली बार हुआ है, यूपी में इससे पहले भी चार दूसरे सिटीज में, लखनऊ में, कानपुर में, वाराणसी में और गौतम बुद्ध नगर में ऑलरेडी कमिश्नरेट सिस्टम है। अब टोटली इनको मिलाकर यूपी में टोटली सात पुलिस कमिश्नरेट सिस्टम्स हो चुके हैं। इनफैक्ट अगर हम हम लोग इंडिया की बात करें, इंडिया में भी अलग अलग सिटीज, जैसे हैदराबाद में कमिश्नरेट सिस्टम है, आपको बेंगलुरु में कमिश्नरेट सिस्टम मिलेगा, जो बड़ी बड़ी मेट्रोपॉलिटन सिटीज है वहां पे तो कमिश्नरेट सिस्टम है। सोलह से सत्रह राज्यों में ऑलमोस्ट सिक्सटी से भी ज्यादा सिटीज में हमें कमिश्नरेट सिस्टम जरूर मिलता है और अभी यूपी में इन सात सिटीज में कमिश्नरेट सिस्टम मिलता है। सबसे पहला सवाल, सर क्या राज्य सरकार ये कर सकती है? ऑफ कोर्स कर सकती है। क्यों? क्योंकि पावर राज्य सरकार के पास ही। आप जानते हैं कि हमारी शेड्यूल सेवन जो है, सातवें शेड्यूल में तीन लिस्ट है, central list, state list, concurrent list. State list में आइटम नंबर टू है पुलिस, जिसके तहत राज्यों के पास अधिकार है कि वो अपने पुलिस के प्रति रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए। तो इट इज क्वाइट वैलिड, सभी कर सकते हैं, बहुत सारे राज्यों ने किया है, यूपी ने पहले भी किया है, अभी और तीन सिटीज ऐड हो चुके हैं। अब सवाल है दूसरा, सर ये कमिश्नरेट सिस्टम मतलब है क्या, मुझे समझ में नहीं आ रहा है ना। Let us try to understand. जैसे कि मैंने आपको बताया शेड्यूल सेवन में राज्यों के पास पावर है तो राज्य ये कर सकते हैं, लेकिन ऑलरेडी जो एग्जिस्टिंग सिस्टम है हमारा, पुलिसिंग चलती है पुलिस एक्ट 1861 मोस्टली, अलग अलग राज्यों में अपने खुद के एक्ट्स बने हुए हैं, लेकिन मोर और लेस मैं कह सकता हूं अभी भी हमारी पुलिसिंग चलती है 1861 एक्ट के तहत ही, जिसके अंदर मैं कहूंगा एक डायरेक्टोरेट सिस्टम या फिर एक डुअल सिस्टम बनाया गया है। I am quite sure कि आप अपने राज्य में देखोगे, अगर आप एक टीयर टू सिटी में रहते हो, अगर आपके जिले में रहते हो, आपने देखा होगा आपके जिले में एक डीसी होगा, डिस्ट्रिक्ट Commissioner, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर या फिर डीएम, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट। जैसे जहां पे मैं रहता हूं there is a DC and there is a SP. तो डुअल सिस्टम है, एक तरफ डीसी दूसरी तरफ एसपी। तो यही सिस्टम, कॉलोनियल सिस्टम फॉलो किया जाता है, जहां पे कलेक्टर या फिर मजिस्ट्रेट होंगे जिनके पास आपको कुछ जुडिशियल पावर्स दिए गए हैं, specially with respect to warrant etcetera etcetera. और जो एसपी रहेगा स्टेट का, एसपी रहेगा डिस्ट्रिक्ट का, पार्डन मी, वो रिपोर्ट करेंगे टू डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट। साथ ही साथ SP will also report to the higher officials. Higher officials मतलब एसपी के ऊपर आपको एसएसपी मिलेंगे, डीआईजी, डीजीपी वगैरह वगैरह आपको लोग मिलते हैं। ये है, that is the basic system. अभी फिलहाल डुअल सिस्टम आपको मिलेगा मेजॉरिटी रीजन्स में, लेकिन साठ से भी ज्यादा ऐसी सिटीज है जहां पे कमिश्नरेट सिस्टम आ चुका है। इसका मतलब क्या है, वहां पे आपको Commissioner ऑफ पुलिस मिलेंगे और commissioner of police is directly answerable और accountable directly to the executive, not the district commissioner, not the district magistrate. और यहां पे इनका खुद का एक सिस्टम बनता है, जैसे Commissioner है, Commissioner के नीचे एसीपी, असिस्टेंट Commissioner होंगे, ज्वाइंट कमिश्नर्स होंगे, दूसरे दूसरे कमिश्नर्स होंगे, ताकि अप्रोप्रिएट पुलिसिंग हो सिटीज में। जैसे let us try to understand this further, थोड़ा सा और डाइसेक्ट करते हैं।
अब जो एग्जिस्टिंग सिस्टम है, मैं कहूंगा आपके डिस्ट्रिक्ट में अगर आपका बड़ा डिस्ट्रिक्ट है तो प्रोबेबली आपके पास एक एसएसपी रहेंगे, एसएसपी या फिर एसपी, ये आपके जिले के हेड होंगे पुलिसिंग के, राइट, करेक्ट, पुलिस के हेड। अब इनके नीचे होंगे inspector, SI, SHO, constable, head constable etcetera, ये हायरार्की है। अब ये जो एसपी है ये एक तरफ रिपोर्ट करते हैं एग्जीक्यूटिव को, एग्जीक्यूटिव कौन है यहाँ पे, एग्जीक्यूटिव इज डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, और दूसरी तरफ they also report to the higher authority, जैसे कि आईजीपी, आईजी हो गया, डीआईजी, डीजीपी हो गए, इनको भी रिपोर्ट करते हैं। और अल्टीमेटली ये रिपोर्ट करेंगे किसे, ये रिपोर्ट करेंगे चीफ मिनिस्टर या फिर मैं कहूंगा अप्रोप्रिएट मिनिस्टर या फिर the temporary executive, right, this is the permanent executive, this is temporary executive, correct. तो ये सिस्टम होता है, मेजॉरिटी जिलों में आपको ये चीज मिलेगी। लेकिन जहां पे भी कमिश्नरेट सिस्टम बन जाता है तो उस सिटी का एक कमिश्नर ऑफ पुलिस होगा, he is the head of the police, मैं कहूंगा head of the city, not answerable to district commissioner, not answerable to DM, directly answerable to the executive, यानी कि डायरेक्टली किसी मिनिस्टर को या फिर चीफ मिनिस्टर को डायरेक्टली रिपोर्ट करेंगे और इनके नीचे सिस्टम बना रहेगा। और ये जो कमिश्नरेट बनेगा सारी चीजें इंटीग्रेटेड रहेंगी, यानी कि ट्रैफिक की जो पुलिस है वो भी इनके अंडर ही रहेंगे, जो भी दूसरे पुलिस भी है सभी इनके अंडर रहेंगे, यानी कि एक जॉइंट कमिश्नर, एक deputy commissioner, assistant commissioner, ACP वगैरह होते हैं और नीचे जो इंस्पेक्टर्स है, ट्रैफिक इंस्पेक्टर्स, एसएचओ, इंस्पेक्टर, सभी इनके अंडर होते हैं। आई होप कि आपको समझ में आ गया डिफरेंस क्या है, रिपोर्टिंग का डिफरेंस। यहाँ पे SP would be reporting to DM, इनसे ऑर्डर लेंगे, इनसे आदेश लेंगे, अगर वारंट वगैरह चाहिए इनके पास जाएंगे और फिर रिपोर्ट करेंगे हायर अथॉरिटीज को, हायर अथॉरिटीज वहां पर रिपोर्ट करेंगे। लेकिन यहाँ पे सीधे सीधे commissioner accountable to the temporary executive, right, clear. अब इससे भी अगर आपको अंतर चाहिए इन टर्म्स ऑफ पावर, थोड़ा और क्लोजली हम लोग माइक्रोस्कोपिक ऑब्जर्वेशन करें तो आपको पता चलेगा पावर में अंतर क्या है। क्योंकि जब डुअल कमांड स्ट्रक्चर बनता है तो एक तरफ एसपी होगा, एक तरफ डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट होगा, एग्जीक्यूटिव, सेपरेशन ऑफ पावर बनी हुई। अगर समझ लीजिए अरेस्ट करना है पुलिस को तो एसपी वारंट चाहिए तो वारंट कहां से लेंगे, वारंट ये डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट देंगे। इसका मतलब क्या है, डीएम के पास पावर है to issue warrant, to issue licenses etcetera, and police is accountable for mostly law and order and your investigation, right, investigation, और खुद का सेटअप भी बना हुआ है। लेकिन कमिश्नरेट सिस्टम में कमिश्नर के पास एक्सटेंसिव पावर होंगे। Again this is old data, 53 cities नहीं है, this is more than 60 plus cities अभी हो चुका है यहाँ पे कमिश्नरेट सिस्टम, राइट। मैंने आपको स्ट्रक्चर बताया। तो कमिश्नर के पास एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर्स होते हैं। अब किस तरह के पावर होते हैं, सबसे पहले तो भैया उनके पास वारंट जारी करने के पावर भी होते हैं, यानी कि इमीडिएट आपको वारंट मिल जाएगा। समझ लीजिए मुझे बंदूक चाहिए मेरी सेल्फ प्रोटेक्शन के लिए, अभी मेरे जिले में क्या होगा, मुझे डिस्ट्रिक्ट Commissioner को एक अर्जी देनी पड़ी कि मुझे फायर आर्म रखना है, मेरी सेल्फ प्रोटेक्शन के लिए, मेरी जान को खतरा है। लेकिन जहां पे कमिश्नरेट है वहां पे आप डायरेक्टली Commissioner को अर्जी दे दोगे और Commissioner के पास पावर होगा लाइसेंस देने का। इसके अलावा उनके पास और भी अधिकार होंगे, जैसे कि अगर लॉ एंड ऑर्डर में कुछ प्रॉब्लम हो रही है, समझ लीजिए कुछ अनरेस्ट होने वाली है, कुछ प्रॉब्लम चल रही है, तो डायरेक्टली सेक्शन 144 धारा 144 ऑर्डर कर सकते हैं, कर्फ्यू के ऑर्डर्स, जहां पे आप तीन से ज्यादा लोग नहीं, चार से ज्यादा लोग नहीं, इस तरह की ग्रुपिंग नहीं करोगे। इसके अलावा अलग अलग पावर्स में एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर्स मिलते हैं, जैसे कि अलग अलग एक्ट्स में, गैंगस्टर एक्ट में आपको पावर्स मिलेंगे, prevention of cruelty act of animal में आपको पावर्स मिलेंगे, इमोरल ट्रैफिकिंग में ट्रैफिकिंग को रोकने के लिए आपके पास पावर मिलेंगे, राइट, और फॉरेनर्स एक्ट में आपके पास पावर मिलेंगे। तो अलग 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 एक्ट्स के तहत जो भी अधिकार डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास मिलते थे वो सारे आपको Commissioner ऑफ पुलिस के पास मिल जाएंगे। उनके पास अधिकार ये भी मिलेंगे to slap the penalties etcetera. अगर कोई उनके रूल्स एंड रेगुलेशंस वायलेट करे तो उनके ऊपर पेनाल्टी स्लैप करने की भी पावर मिल जाएंगे। I hope कि आपको समझ में आ गया कि डुअल कमांड से जहां पे एक तरफ था एसपी, दूसरी तरफ था डीसीडीएम, अब केवल एक होगा commissioner of police in a city, answerable directly to the minister और chief minister. That's the system, right. अब आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा, सर कौन सा सिस्टम बेटर है? अब ऐसा नहीं कि कोई कंपटीशन चल रहा है इन दोनों के बीच, लेकिन मैं कहूंगा it is rather need based. क्यों? क्योंकि अब तक आपने सोच लिया होगा सर कमिश्नरेट सिस्टम में तो लग रहा है कि अगर एक ही इंसान है तो केवल साठ ही सिटीज में ऐसा क्यों है? क्योंकि नीड बेस्ड है। जहां जहां बहुत ज़्यादा अर्बनाइजेशन हो चुके हैं, जहां पे नए नए चैलेंजेस इमर्ज हो रहे हैं, तो वहां पे कमिश्नरेट सिस्टम लाया गया है। पहले से ब्रिटिश टाइम से भी ब्रिटिश ने मोस्टली मेट्रोपॉलिटन सिटीज में लाया था, जैसे if I am not wrong Madras में था, कोलकाता में था, राइट, बॉम्बे में था पहले। तो धीरे धीरे अभी इंडिपेंडेंस के बाद बहुत सारे सिटीज में कमिश्नरेट आ चुका है। इनफैक्ट ये रिकमेंडेशन भी आ चुकी है, जैसे एनपीसी नेशनल पुलिस कमीशन की सिक्स्थ रिपोर्ट में ये कहा गया है कि जहां जहां आपको लग रहा है कि कमिश्नरेट सिस्टम होना चाहिए वहां पे लाया जा सकता है फॉर बेटर फॉर बेटर पुलिसिंग। इसके अलावा अलग अलग पुलिस रिफॉर्म्स की कमिटीज कमीशन, जैसे कि Ribeiro commission, Padmanabhaiah commission, national police commission. In fact हमारा जो मॉडल पुलिस एक्ट है 2005 का, उसमें भी कैटेगोरिकली लिखा है गया है कि अगर किसी किसी सिटी में जरूरत है जहां पे स्पेशली पॉपुलेशन 10 लाख के ऊपर जा चुकी है, जहां पे अर्बनाइजेशन का रेट बहुत ज्यादा बढ़ चुका है, जहां पे पुलिसिंग के प्रति और भी ज्यादा डायनामिज्म की जरूरत है, नई नई कॉम्प्लेक्सिटीज अराइज हो रही है, तो वहां पे हम लोग कमिश्नरेट सिस्टम ले आए। कुछ इस तरह के सजेशंस आ चुके हैं। इसीलिए अलग अलग राज्यों में, अलग अलग सिटीज में, मेट्रोपॉलिटन सिटीज में मैं कहूंगा जहां पे पॉपुलेशन ज्यादा है वहां पे कमिश्नरेट सिस्टम आ चुका है। अब सवाल उठता है सर कमिश्नरेट सिस्टम आ गया तो ये बेटर कैसे होगा? देखिए, बेटर कैसे होगा? क्योंकि डुअल सिस्टम के साथ जो प्रॉब्लम थी उसको एलिमिनेट कर देते हैं, right. The commissionerate system it eliminates these problem. जैसे कि डुअल अथॉरिटी, अब एक तरफ है आपके डीएम और दूसरी तरफ है एसपी। अब देखिए डुअल अथॉरिटी है, अगर अरेस्ट करना है एसपी को वेट करना पड़ेगा, डीएम ने वारंट नहीं दिया तो वेट करना पड़ेगा, लाइसेंस के लिए यहाँ पे जाना पड़ेगा। इसके अलावा कोऑर्डिनेशन मिस हो सकती है। समझ लीजिए कोई एक प्रोटेस्ट रैली हो रही है जहां पर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट कहे कोई जरूरत नहीं कि फार्मर्स प्रोटेस्ट कर रहे हैं तो उन्हें प्रोटेस्ट करने दो। अब एसपी ने कहा सर खतरा हो सकता है लॉ एंड ऑर्डर का, तो दोनों में डिसएग्रीमेंट हो गई, कोऑर्डिनेशन इशू हो गई। समझ लीजिए उस प्रोटेस्ट में कुछ प्रॉब्लम हो गई जहां पे वायलेंस हो गया, ब्लेम गेम चलता है कि डीएम कहेंगे एसपी ने एक्शन नहीं लिया, एसपी ने कहा डीएम से ऑर्डर नहीं मिले, डीएम ने कहा कि ऊपर से ऑर्डर नहीं मिले, तो इस तरह की प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा चलती है, डिले इन डिसीजन मेकिंग होती है। तो ये सारी प्रॉब्लम्स एलिमिनेट हो जाती है क्योंकि everything is under the control of commissioner of police. Commissioner of police के पास ज़्यादा से ज़्यादा अधिकार दिए जाते हैं, राइट। इसीलिए जैसे जैसे रैपिड अर्बनाइजेशन होती है, नए नए प्रॉब्लम, जैसे ट्रैफिक के लिए कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस लाने, जैसे कहीं पर ट्रैफिक जाम हो रहा है, कहीं से समझ लीजिए रैली, अब समझ लीजिए राहुल गांधी की जो भारत जोड़ो यात्रा चल रही है, किसी सिटी में से जा रही है, तो इमीडिएटली Commissioner ऑफ पुलिस कहते हैं कि उस रास्ते में भैया ट्रैफिक बंद करा दो या फिर कुछ करा दो, कुछ इस तरह की चीजें, इमीडिएट पावर्स आपके पास रहेंगी, राइट। तो रैपिड अर्बनाइजेशन से जो भी नई नई कॉम्प्लेक्सिटीज आ रही है, जो भी नई प्रॉब्लम्स आ रही है, जहां पे you need dynamic action, उसके लिए commissionerate is much more better, decision making बड़ी जल्दी से हो जाती है। अब आप सोच रहे होंगे सर आपने फायदे तो गिना दिए कमिश्नरेट सिस्टम के, क्या इसके कोई नुकसान भी है? देखिए नुकसान भी हो सकते हैं, there can be potential problems. सबसे बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है ट्रांजिशन में, कि आपके पुराने सिस्टम में एक कॉलोनियल हैंगओवर है, जहां पे आप, आपका एक सिस्टम बना हुआ है, एक डीएम और एसपी का सिस्टम बना है, उससे ट्रांजिशन करने में ही बहुत से साल लग जाते हैं। बहुत सारी सिटीज में इन प्रॉब्लम्स को भी हाईलाइट किया गया है, confusion in terms of orders, confusion in terms of implementation, तो कुछ साल लग जाते हैं टू ट्रांजिशन, धीरे धीरे ट्रांजिशन करना पड़ता है, सबसे पहली प्रॉब्लम। दूसरी प्रॉब्लम है concentration of power, right. Commissioner राज चलता है, सब कुछ Commissioner के हाथ में है, वारंट पास करना Commissioner के हाथ में है, आपको लाइसेंस देना Commissioner के हाथ, Commissioner के हाथ में है, लॉ एंड ऑर्डर में सब कुछ, everything in hands of commissioner. In fact यहाँ पे एक पिक्चर डाली हुई है Blue Bloods, one of my favourite series है ब्लू ब्लड्स। यहाँ पे this guy is the NYPD commissioner, right. New York में भी जैसे कमिश्नरेट सिस्टम है, एनवाईपीडी Commissioner रिस्पॉन्सिबल और आंसरेबल टू द मेयर, लेकिन हमारे पास मेयर का कॉन्सेप्ट उतना ज़्यादा प्रोमिनेंट नहीं है, ऑल्दो होते हैं, लेकिन commissioner directly answerable to the executive minister और चीफ मिनिस्टर। इसके अलावा कई बार ऐसा होता है क्योंकि एक्सटेंसिव पावर दिए गए Commissioner के पास, तो पुलिस एक्शन कई बार अननेसेसरीली भी हो जाती है। जैसे कि मैंने आपको बताया, पुलिस, पुलिस का जो साइकी होता है, पुलिस का थॉट प्रोसेस होता है कि भैया लॉ एंड ऑर्डर से प्रॉब्लम हो रही, इमीडिएट एक्शन लेंगे, राइट। लेकिन कहीं पे समझ लीजिए एक साइलेंट मार्च चल रही है, कहीं पे साइलेंट रैली चल रही है, कोई प्रोटेस्ट चल रहा है जहां पे वो एग्जीक्यूटिव ऑफिस यानी कि डीसी के ऑफिस, Commissioner के ऑफिस जा रहे हैं, जहां पे उन्हें अर्जी देनी है, फार्मर्स प्रोटेस्ट कर रहे हैं, महिलाएं प्रोटेस्ट कर रहे हैं, तो अगर police action is not warranted, अगर पीसफुल चल रहा है उस समय भी एक्शन ले लिया तो क्या होगा? क्योंकि police are normally, police are normally I would say Programmed to respond in that way कि जल्दी से एक्शन लेना है भैया, हमें टेंशन नहीं चाहिए, राइट। तो अगर इस तरह की प्रॉब्लम भी हो सकती है अननेसेसरी पुलिस एक्शन। इसके अलावा नॉर्मली पीपल और पुलिस का बहुत बड़ा डिस्कनेक्ट होता है, और इसको तो मानना भी चाहिए, कई सारे रिपोर्ट्स भी आ चुके हैं। जैसे मैं कहूंगा अगर किसी से भी आप पूछ लीजिए, दस लोगों को पकड़ लीजिए, दस लोगों को पूछिएगा कि आप ज्यादा किस पे ट्रस्ट करते हो, who do you trust more, जैसे कि do you trust the district magistrate और द सिविल अथॉरिटीज और do you trust the police. तो आंसर मुझे लगता है कि बहुत बार मिलेगा कि मेरा ज़्यादा भरोसा है सिविल अथॉरिटीज़ पे, पुलिस पे उतना भरोसा नहीं करते। इस तरह के बहुत सारे आपको रिस्पॉन्सेज मिलेंगे क्योंकि एक डिस्कनेक्ट भी बना हुआ है। इसीलिए कमिश्नरेट सिस्टम में पोटेंशियली ये भी प्रॉब्लम आ सकती है कि कमिश्नर ऑफ पुलिस अगर जल्दी से एक्शन भी ले रहे हैं, स्विफ्टली एक्शन ले रहे हैं, तो लोगों का और पुलिस का जो ऑलरेडी डिस्कनेक्ट बना, बड़ा, बना हुआ है वो ऑलरेडी बढ़ सकता है। इसके अलावा एक और चीज़ भी है कि कमिश्नरेट सिस्टम नॉर्मली काफ़ी इफेक्टिव होती है सिटीज़ जहां पे अवेयरनेस हो। कई सारी स्टडीज हो चुकी है जहां पे कमिश्नरेट सिस्टम को इनफैक्ट लिटरेसी से जोड़ा गया, यानी कि लिटरेट पॉपुलेशन है जहां पे जिन्हें अपने अधिकारों का अधि-, अधिकारों का पता है, तो वहां पे कमिश्नरेट सिस्टम काफी इफेक्टिवली चल सकती है। क्यों? क्योंकि people themselves will act as a check and balance on the police. Clear कि लोग खुद ही एक चेक एंड बैलेंस बन के एक्ट कर सकते हैं। अब जैसे फॉर इंस्टेंस समझ लीजिए कमिश्नर राज का प्रॉब्लम क्या होगा, जैसे यूपी में कमिश्नरेट बना दिया कि और, और मिनिस्टर से आदेश आ गया कि यहाँ पे क्राइम रेट जीरो होना चाहिए, तो कमिश्नर ने एक्शन ले ली कि भाई क्राइम रेट खत्म, एकदम एक पुलिस स्टेट बना दिया, मारधाड़ चल रही है, एनकाउंटर चल रहे हैं, तो इस तरह के प्रॉब्लम भी आ सकते हैं, राइट। तो इसीलिए कुछ सेफगार्ड की जरूरत होती है, क्योंकि यहाँ पे सब कुछ कमिश्नर के हाथ में है, तो there are certain safeguards which are which would be appreciated. जैसे सबसे पहला होगा चॉइस ऑफ कमिश्नर कौन होगा। अब चॉइस ऑफ कमिश्नर के ऊपर सवाल क्यों है? क्योंकि कमिश्नर ऐसा होना चाहिए जिन्हें ऑफ कोर्स पुलिसिंग का एक्सपीरियंस तो होना ही होना चाहिए, लेकिन पुलिसिंग के साथ मैं कहूंगा उन्हें एडमिनिस्ट्रेशन का भी एक्सपीरियंस होना चाहिए, क्योंकि a mixture of policing and administration will lead to that restraint, यानी कि अननेसेसरी पुलिस एक्शन नहीं होगी। जहां पे भी पुलिस एक्शन जरूरी होगी वहां पे पुलिस एक्शन हो सकती है। इसके साथ ही साथ अगर commissioner of police appropriate commissioner रहेंगे, पुलिस फोर्सेस को भी प्रोटेक्ट कर सकते हैं अगेंस्ट अननेसेसरी केसेस, यानी कि एक बैलेंस मेंटेन कर सकते हैं लोगों के बीच और पुलिस के बीच। और जो दूरी है, मैं कहूंगा जो दूरी है उसको बिल्ड, उसको कम कर सकते हैं, उस दूरी को कम कर सकते हैं और कॉन्फिडेंस बिल्ड कर सकते हैं। कैसे? फॉर एग्जांपल एक कम्युनिटी पुलिसिंग नॉर्म्स, या फिर, अ, पुलिस और पुलिस और कम्युनिटी के कनेक्शन, पुलिस और कम्युनिटी की, अ, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग के ऊपर अवेयरनेस मेजर्स एटसेट्रा, इस तरह की चीज़ें जरूर आ सकती है। साथ ही साथ रेस्ट्रेंट बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि कहीं कहीं पे, जैसे कि मैंने आपको उदाहरण दिया कि कहीं पे एक रैली चल रही है, एक प्रोटेस्ट चल रही है, क्या वहां पे एक्शन लेना जरूरी है, कितना एक्शन लेना जरूरी है, ये भी पुलिस कमिश्नर के ऊपर ही डिपेंड रहेगा, राइट, क्योंकि उनके आदेशों के ऊपर ही डिपेंड रहेगा। इसके अलावा सबसे जरूरी चीज कि किस तरह का सेफगार्ड चाहिए, भैया पुलिस रिफॉर्म की जरूरत है। अगर आप मुझसे सवाल पूछें कि सर मैंने कमिश्नरेट सिस्टम बना दिया, क्या ये एक मैजिक पिल है, क्या जादू हो गया, सब कुछ बदल गया सिटी में? नहीं। देखिए भैया, पुलिस कमिश्नर भी जब आदेश देंगे, अब कोई प्रोटेस्ट रैली चल रही है, उन्होंने बोला प्रोटेस्ट रोक दो, अब पुलिस के पास वो हथियार ही नहीं है, वो रायट कंट्रोल गियर ही नहीं है, उनके पास मॉडर्न बंदूकें नहीं है, मॉडर्न हथियार नहीं है, तो कैसे रोकेंगे वो जनता को? आप जानते हैं ऑलरेडी इंडिया में पॉपुलेशन टू पुलिस का ratio is very very adverse, तो हाउ विल दे स्टॉप? जैसे कि अगर पब्लिक एंग्री हो गई, अगर मॉब एंग्री हो गई, तो पुलिस के ऊपर भी खतरा होता है। कई सारे इंसिडेंट्स देखे हैं जहां पे हम लोगों ने देखा कि पुलिस भी पीछे हट जाती है, भाग जाती है, राइट? क्यों? क्योंकि पुलिस रिफॉर्म्स की जरूरत है, केवल कमिश्नरेट सिस्टम नहीं, commissionerate system along with police reforms, police training, police modernisation, police education, police sensitisation, ये सारी चीजों की जरूरत है, क्योंकि जब ये होगा तभी कमिश्नरेट सिस्टम भी सक्सेसफुली काम कर पाएगा। इसके अलावा रिजल्ट ओरिएंटेड कमिश्नरेट की जरूरत होगी, क्योंकि अगर देखिए कमिश्नरेट सिस्टम आ चुका है, कमिश्नर के पास एक प्रॉपर मैंडेट होना चाहिए कि आने वाले दो सालों में, आने वाले तीन सालों में क्राइम रेट कम होना चाहिए, ट्रैफिक सिस्टम अच्छे से होना चाहिए, सिटी में सर्विसेज अच्छे से होनी चाहिए, लॉ एंड ऑर्डर होना चाहिए, इन्वेस्टिगेशन में केसेस जल्दी से क्लोज होने चाहिए। आपकी और जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है, यानी कि आपके जो पब्लिक प्रोसिक्यूटर है, उनके अंदर कोऑर्डिनेशन की जरूरत है ताकि जल्द से जल्द केसेस क्लोज हो और कन्विक्शन रेट बढ़े। तो कुछ इस तरह की चीजें चाहिए जहां पे रिजल्ट ओरिएंटेड कमिश्नरेट आएंगे, then things would be much much better. It is not a magic pill कि आप कमिश्नरेट बना दोगे जल्दी से चीजें बदल जाएंगी, बट अप्रोप्रिएट चीजें भी साथ में जरूरत है, राइट? तो ये था आज का हमारा डिस्कशन। आई होप कि आपको समझ में आ चुका है इस डिस्कशन का उद्देश्य क्या था, कि आपको क्लैरिटी आ जाए कमिश्नरेट सिस्टम क्या होता है और डायरेक्टोरेट या फिर कलेक्टरेट सिस्टम क्या होता है, जहां पे डुअल सिस्टम है एसपी और डीएम का, एक तरफ कमिश्नर ऑफ पुलिस का, और बहुत सारे सिटीज में you will find commissionerate system. और अभी ध्यान रखिएगा एग्जाम के दृष्टिकोण से यूपी में सात सिटी से जहां पे अभी कमिश्नरेट सिस्टम आ चुका है। अगर इस चीज पे कोई भी अपडेट आएगी कि किस तरह कमिश्नरेट सिस्टम चल रहा है Agra में, Ghaziabad में, Prayagraj में, तो हम लोग फिर से चर्चा करेंगे on StudyIQ for sure. But that is it right now in this particular discussion. और जाने से पहले आपको ध्यान रखना है, अगर आपको ये डिस्कशन पसंद आए, you can always follow me on my social media handle at the rate Rahul Sai two two. अगर आपको कोई सवाल है, कोई डाउट है, you can directly message me on Instagram. I do respond on Saturdays and Sundays. Thank you for watching this video. Jai Hind.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।